हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आपके अपने YouTube channel vegetable gardening Ajay पे। आज मैं आपके साथ कंप्लीट डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से जो है करेले का प्लांट का आप केयर करेंगे। साथ ही साथ मैं दिखाऊंगा मैं किस तरीके के पॉट में अपने करेले का प्लांट को लगाया हुआ हूं, कौन-कौन सा FERTILISER मैं इसमें टाइम पे टाइम डालता हूं, साथ ही साथ हमें क्या-क्या इस पे जो है केयर करना चाहिए ताकि हमारे प्लांट में किसी प्रकार के इंसेक्ट्स का अटैक ना हो। ये सारी चीज़ कंप्लीट इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं। तो सबसे पहले देख सकते हैं आप मेरे करेले का प्लांट में करेले आ चुके हैं और इसका साइज़ भी काफ़ी बड़ा ही मिल रहा है। आप देख सकते हैं एक karela अभी यहाँ पे आया है, एक यहाँ पे है, दो, दो इधर है, तीन, एक यहाँ पे है, चार और भी karela आया हुआ है। तो सबसे पहले मैं आपको इसको दिखाता हूँ कि किस तरीके के पॉट में इसमें इसको ग्रो किया था और कितने प्लांट है। तो देख सकते हैं ये जो है एक बड़े से कंटेनर में मैं इसको ग्रो किया हुआ हूँ और इसमें जो है दो प्लांट है और दोनों प्लांट काफ़ी हेल्दी है। कुछ हमारे येलो टाइप के लीफ भी आए हैं। येलो टाइप के लीफ आने की वजह है यहाँ पे दो तीन दिन से काफ़ी ज़्यादा वर्षा हो रही है, इसके वजह से इसका लीफ जो है वो थोड़ा सा येलो हो रहे हैं नीचे की तरफ। बाकी आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो कोई भी लीफ येलो नहीं है, बल्कि वो अच्छे से ग्रो भी हो रहे हैं। साथ ही साथ इसमें flowering भी हो रहे हैं। फ्लावर भी आप देख सकते हैं बिल्कुल हेल्थी तरीके से आ रहे हैं और छोटा-छोटा जो है अभी करेले बहुत सारे आ रहे हैं। तो हम लोग इसमें कंप्लीट बात कर लेते हैं कि क्या-क्या FERTILISER और कैसे हम लोग इसका केयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप मेरा सोयल देख सकते हैं। सोयल में जो है मैंने जो है नमी बरकरार रखा है, मेंटेन करके रखा है। तो सोयल को आप भी नमी बरकरार रखेंगे। साथ ही साथ आपके प्लांट में जब भी flowering हो, किसी भी प्लांट यानी कि आप किसी प्रकार के वेजिटेबल ग्रो किए हैं अपने Home garden के अंदर और इसमें यदि flowering होता हो तो उस टाइम आप अपने प्लांट में कौन सा FERTILISER डाल सकते हैं। तो उस टाइम आप अपने प्लांट में डालेंगे vermicompost, साथ ही साथ लिक्विड FERTILISER जिसका कि मैं बराबर यूज करता हूँ अपने Home garden में। और आप यदि हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं काफ़ी दिनों से तो लिक्विड FERTILISER के यूज के बारे में और उसका बेनिफिट भी आप ज़रूर देखेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पहला चीज़ आपको बताया कि मैं इसमें कौन सा FERTILISER यूज करता हूँ। तो मैं इसमें vermicompost यूज करता हूँ, साथ ही साथ लिक्विड FERTILISER यूज करता हूँ हर पंद्रह से बीस दिन में। उसके बाद मेरे इस प्लांट में किसी भी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक ना हो, इसके लिए मैं यहाँ पे जो है नीम ऑयल का स्प्रे करता हूँ हर दस से पंद्रह दिनों में। तो दो टिप्स मैंने आपको अभी तक बताया। पहला कौन सा FERTILISER डालना है तो vermicompost, साथ ही साथ आपके पास गोट मैन्यूर या फिर काउ मैन्यूर हो तो उसको भी आप बराबर डालेंगे। मैं यहाँ पे गोट मैन्यूर अपना जो है कंटेनर में ऐड करता हूँ। साथ ही साथ आपके जो भी प्लांट है उसमें वेजिटेबल बढ़ा लेने के लिए आप लिक्विड FERTILISER का यूज करेंगे, सीवेट लिक्विड FERTILISER का, जिससे आपके वेजिटेबल का साइज़ होगा वो काफ़ी बड़ा देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं मैंने आपको एक दिखाया, एक और देख लीजिए।
ये वाला आपको मैंने शुरू में दिखाया था, इस वेजिटेबल करेले का साइज़ भी देख सकते हैं, काफ़ी बड़े से और हेल्थी है। यहाँ पे आप जितने भी हमारे करेले देखेंगे वो काफ़ी लंबे और काफ़ी हेल्थी और काफ़ी बड़े भी आपको देखने को मिलेगा। देख सकते हैं, इसको भी देख सकते हैं, इसको मैंने कंप्लीट आपको दिखा रहा हूँ। अभी ये, अभी एक सप्ताह और इसमें लगेगा और काफ़ी ग्रोथ इसमें आना बाकी है। तो इस टाइप का यदि आप बड़े वेजिटेबल का साइज़ बड़ा लेना चाहते हैं तो सीवेट लिक्विड FERTILISER का आप अपने प्लांट में ज़रूर यूज करेंगे। तो सीवेट लिक्विड FERTILISER का यूज कैसे करते हैं अगर नहीं पता है आपको तो मैं आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दो तीन टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किया। पहला कि मैं इसको किस तरीके का कंटेनर में लगाया हुआ हूँ, मैं इसमें कौन सा FERTILISER डालता हूँ, साथ ही साथ मैं इसमें नीम ऑयल का स्प्रे क्यों करता हूँ, ये सारी चीज़ मैंने बता दिया। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मेरा प्लांट आप देख रहे हैं जिसमें कि flowering हो रहा है, दो प्लांट इस कंटेनर पे जो मैंने लगाया था, वो कितने दिनों का अपडेट है, कितने दिनों में आपको जो है फ्रूटिंग आपके प्लांट में देखने को मिलेगा। तो ये जो अपडेट है ये है डेढ़ मंथ का अपडेट। डेढ़ मंथ के बाद जो है आपके प्लांट में जो है बिल्कुल वेजिटेबल देखने को मिलेगा यदि आप उसका प्रॉपर तरीके से केयर करेंगे। साथ ही साथ करेले के बगल में मैंने जो देख सकते हैं सीम का भी प्लांट लगाया है और वो काफ़ी सीम का प्लांट जो है काफ़ी छोटे हैं और उसमें बहुत सारे सेम आ रहे हैं। ये भी हम हार्वेस्ट करेंगे, हम अगले वीक आपके सामने ज़रूर इसका वीडियो शेयर करेंगे। ये सारी चीज़ जो आप देख रहे हैं, सबसे मेन इनका कारण होता है कि आप छोटे से प्लांट में ज़्यादा बड़ी वेजिटेबल या फिर अपना प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल पाना चाहते हैं तो आप जब भी सीड का क्वालिटी लेंगे वो बेस्ट क्वालिटी का लेंगे, क्योंकि आपका सारा मेहनत डिपेंड करेगा उस पर कि आप किस तरीके का सीड परचेस करते हैं। यदि आप बेटर क्वालिटी का सीड परचेस करेंगे तो आप इससे कम टाइम में ज़्यादा वेजिटेबल और साइज़ में भी बड़े ले सकते हैं। यदि आप छोटे से यदि आप घटिया क्वालिटी का सीड परचेस करेंगे तो आप उसमें मेहनत तो बराबर करेंगे लेकिन उसका रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसलिए कोशिश कीजिए यदि आप अपने Home garden या फिर टेरिस गार्डन में किसी प्रकार का प्लांट का वेजिटेबल लगाना चाहते हैं तो उसका सीड का क्वालिटी बेस्ट क्वालिटी लीजिए ताकि आप कम मेहनत में भी उससे ज़्यादा फ्रूटिंग ले सकते हैं। एक यहाँ पर मैं दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं इसमें भी जो है काफ़ी हद तक flowering आना स्टार्ट हो चुका है। ये जो मैंने दिखाया अभी एक प्लांट में फूल आ रहे थे। अब दूसरा कंटेनर जिसको कि मैंने ग्रो किया है उसमें मैंने किसी प्रकार का जो है FERTILISER या फिर सीवेट लिक्विड FERTILISER नहीं ऐड किया हुआ, उसका रिजल्ट भी आप, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें देखिए मैंने प्रॉपर तरीके से इस वाले कंटेनर पे vermicompost साथ ही साथ लिक्विड FERTILISER यूज किया था, जबकि इसी तरीके का सेम कंटेनर में मैंने दो karela का प्लांट लगाया था, उसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। उसका रिजल्ट ये है कि मान लीजिए मैंने इस कंटेनर पर दो karela का प्लांट लगाया हुआ हूँ और इसमें मैं किसी प्रकार का कोई भी FERTILISER यूज नहीं करता हूँ, चाहे वो ऑर्गेनिक हो, vermicompost हो या लिक्विड FERTILISER हो, चाहे वो नीम स्प्रे हो। तो उसका रिजल्ट आप देखेंगे इसका प्लांट काफ़ी छोटे हैं, फ्रूटिंग तो हो रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे एक आ रहा है, एक ये भी आ रहा है, एक वहाँ पे आया हुआ है, लेकिन इनका साइज़ इनके कंपेरिजन में अलग है। इनका साइज़ जो है काफ़ी छोटे मेरे हैं, जबकि इनका साइज़ काफ़ी बड़े हैं। तो दोनों सेम क्वालिटी का सीड है, आप देख सकते हैं दोनों सेम क्वालिटी का सीड है। दोनों को एक ही दिन मैंने ग्रो किया था, लेकिन उस वाले कंटेनर में मैं बराबर vermicompost हर 15 से 20 दिन में ऐड करता हूँ, साथ ही साथ लिक्विड FERTILISER ऐड करता हूँ, बल्कि जबकि मैं इसमें किसी प्रकार का FERTILISER यूज़ नहीं करता हूँ। ये कंपेरिजन करने के लिए मैंने इसमें ऐसा किया था कि आपको मैं दिखा सकूँ थी कि यदि आप vermicompost या किसी प्रकार का FERTILISER का यूज नहीं करते हैं तो आपके प्लांट में ग्रोथ कैसा रहेगा। तो आपका प्लांट सिंपल इस तरीके का ग्रोथ दिखाएगा, जबकि आप यदि किसी प्रकार का FERTILISER, खासकर ऑर्गेनिक FERTILISER, यदि आप टेरिस garden करते हैं, अपने घर में सब्जी उगाते हैं, तो कोशिश कीजिए कि आप ऑर्गेनिक तरीके से ही अपने सब्जी को ग्रो करें, क्योंकि मार्केट में तो ऐसे भी अनहेल्थी तरीके से सब्जी उगा करके आपको मिल जाता है। जब आप प्रॉपर तरीके से जब आप ख्याल रखते हैं तो कोशिश कीजिए कि आप ऑर्गेनिक तरीके से अपने घर का वेजिटेबल को ग्रो कीजिए। मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा अपना किन किन वेजिटेबल को मैं ग्रो किया हूँ। तो यहाँ से देख सकते हैं कुछ दिन पहले मैंने जो है यहाँ से ककड़ी हार्वेस्ट किया था, ककड़ी फिर से आना स्टार्ट हो गया। कुछ इस तरीके से मिर्च भी काफ़ी ज़्यादा मुझे मिल रहे हैं। तो ये सारा चीज़ कैसे पॉसिबल हुआ, एक एक करके मैं सारे प्लांट का आपको वीडियो डालता रहता हूँ। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ अगर ये मेरा वीडियो आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Thank you for watching this video.